अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ haleem की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे daleem भी कहा जाता है और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। और इस रेसिपी को बनने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन ये आराम से बन जाती है। तो चलिए हम इस रेसिपी को देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें हम सारी जो दाल है वो ऐड कर देंगे। तो मैंने टू टेबल स्पून के हिसाब से इसमें दाल ली है, तो ये देख सकते हो आप। तो अगर आपके पास ये ना हो तो आप स्पून की मदद से भी ले सकते हो। तो हम सारी दाल को ऐड कर देंगे और हम इसे अच्छी तरह से पानी में भिगो के रखेंगे दो से तीन घंटे के लिए। पहले हमें इसे वॉश कर लेना अच्छी तरह से। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है और उसके बाद हम इसे साफ़ पानी में रख देंगे और दो से तीन घंटा जो भी आपके पास जितना भी टाइम हो आप उस हिसाब से इसे रख सकते हो, दो से दो दो से तीन घंटा। जब ये ना अच्छी तरह से भीग जाए तो हम इसे बॉईल कर लेंगे। हमें इसे बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद हमें इसे पीस लेना है। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल पैन का इस्तेमाल किया, आप प्रेशर कुकर भी ले सकते हो। यहाँ पर मैंने चिकन ले लिया है, कुछ बोन के साथ है और इस तरह से बोनलेस भी है और बड़े-बड़े पीसेस में लिया है। ये मैं बताऊंगी मैंने क्यों लिया है। तो यहाँ पर अभी मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें हम सारे ड्राई मसाले ऐड करेंगे। बेसिकली हमें एक haleem पाउडर बना के रेडी करना है, तो हम इसमें ये पाउडर ही यूज़ करेंगे। तो पहले ही हम इस तरह से बना के रख लेंगे ताकि हमें बाद में आसानी हो। और इसमें मैंने सारे मसाले ले लिए हैं, जैसे garam masala, garlic powder, ginger powder, red chilli powder, coriander powder, हल्दी पाउडर। तो सारे पाउडर्स ले लिए मैंने इसे और हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके हम इसे साइड में रख लेंगे। तो ये देखिए ये रेडी हो गया है। यहाँ पर मैंने कुछ गरम मसाले ले लिए हैं, हम इसे यूज़ करेंगे अभी। तो मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया था। पहले हमें अनियन को फ्राई करना है। तो यहाँ पर मैंने ऑयल गरम कर दिया है। यहाँ पर हम एक कप अनियन ऐड करेंगे और अनियन को हम लाइट ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। जिस तरह से बिलिस्ता होता है ना, उसी तरह से हमें इसे रेडी कर लेना है। यहाँ पर हमारी दाल अच्छे से बॉइल्ड हो गई है, तो हमें इसे ठंडा करने रखना है और उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर अनियन जो है अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। यही कलर एकदम परफेक्ट है, वरना अनियन बाद में बहुत ज़्यादा डार्क हो जाते हैं। तो यही यही स्टेज पे आप इसे निकाल देना। साथ ही में हम कुछ गरम मसाले ऐड कर देंगे। One tablespoon ginger garlic paste हम ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे, यानी सौटे करना है एक से दो मिनट के लिए हमें इस तरह से। और अभी हम इसमें चिकन के पीसेस को ऐड कर देंगे। इन्हें भी हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। ये देखिए जब चिकन का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए ना तो हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे और ये वही हलीम मसाला है जो हमने साइड में बना के रखा था वो भी ऐड कर देंगे और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे भून लेंगे चार से पाँच मिनट और। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है हमारे चिकन में। अभी हम इसमें दही ऐड कर देंगे। इस तरह से आप मिक्स करते जाइए दही को, या तो हाई फ्लेम पे दही ऐड कीजिए या तो एकदम स्लो फ्लेम पे। और अच्छी तरह से इसे इस तरह करने से आपका दही फटेगा नहीं कभी भी। एकदम स्लो रहना चाहिए गैस या एकदम हाई पे रहना चाहिए और आपको फटाफट इसे चलाना होता है। और साथ ही में वन कप मैंने पानी ऐड कर दिया है क्योंकि अभी हमें चिकन को अच्छी तरह से कुक कर लेना है। तो ये देखिए, और साथ ही में मैंने इसमें थोड़ा सा कोरिएंडर एंड ग्रीन चिलीज़ भी ऐड कर दिए। और अभी हम इसे ढक के पकाएंगे 25 मिनट्स के लिए। यहाँ पर मैंने ओट्स ले लिया है, ये टोटल 150 ग्राम ओट्स है। ये इस तरह से बारीक वाला ओट्स है, तो हम ये यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा चिकन अच्छी तरह से कुक हो गया है। ये देख सकते हो आप, हमें चिकन को बहुत अच्छी तरह से पकाना है। तो ये देखिए ये हो गया है। तो अभी हम इसे साइड में निकाल के रख देंगे, जितने भी चिकन के पीसेस है वो हम निकाल देंगे। और अभी हम इसमें जो दाल है वो ऐड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने दाल को पीस लिया है अच्छी तरह से, एक स्मूथ बैटर रेडी हो गया है इसका। इस तरह से आपको पीस लेना है। ये देख सकते हो आप, मैंने चिकन को यहाँ पर कितनी अच्छी तरह से स्मूथली इसे श्रेडेड कर लिया है। तो आपको इसी तरह से तो यहाँ पर देखिए मैंने दाल ऐड कर दी है जो हमने पीस ली थी। ये चिकन है और साथ ही में हम ओट्स भी इसी टाइम पे ऐड करेंगे। अभी आपको इसमें पानी दिख रहा है, बट ये थोड़े टाइम के बाद अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। और अभी आपको क्या करना है कि सिर्फ आपके पास अगर कुछ हो इस तरह से, जैसे इसे घोटनी बोलते हैं, तो इसे आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है हलीम में। तो ये इस ये स्टेप आपको करना ज़रूरी है इसमें, तो आप कर लेना। तो यहाँ पे मैंने कुछ बटर ऐड कर दिया है, थोड़ा सा हम फ्राइड अनियन और थोड़े से कोरिएंडर ऐड कर देंगे। ये स्टेप आप स्किप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक प्लेट ले ली है और इसे हम सर्व कर लेंगे। ये बहुत ही यम्मी बना था, बहुत ही डिलीशियस होता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए thank you.